Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa। आज है थर्टीन ऑफ अक्टूबर 2022। जैसा कि शाम को हम लोगों ने प्रॉमिस किया था कि आप लोग के लिए जो इंपॉर्टेंट स्टॉक्स हैं जिसमें कि रिजल्ट्स आए हैं आईटी सेक्टर के, उनको कंपेयर किया जाएगा। कौन से स्टॉक्स को बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी हमें मिस नहीं करनी चाहिए, हम लोग इस इंपॉर्टेंट वीडियो में देखेंगे। आज के दोस्तों इन्फोसिस के रिजल्ट्स आए थे, रिजल्ट्स आए हैं बेहतरीन, better than what market expected. अगर हम लोग पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो प्रॉफिटेबिलिटी में जंप है 12.3% का। Six thousand, six thousand twenty one crore के प्रॉफिट आए हैं। रेवेन्यू के बारे में बात करें 6% का जंप है। अगर हम लोग बात करें मार्जिन्स की, तो जहां मार्जिन्स पिछले साल, अ, पिछले क्वार्टर में थे 20.1%, मार्केट एक्सपेक्ट कर रही थी कि मार्जिन्स ख़राब हो सकते हैं, लॉस ऑफ बिजनेस आ सकता है, या ना रेवेन्यू में लॉस हो सकता है। हर एक फ्रंट पे कंपनी ने अच्छे रिजल्ट्स पोस्ट किए। मैं ये नहीं कहूँगा कि रिजल्ट्स हैव कम आउटस्टैंडिंग, लेकिन दोस्तों इस वीक एनवायरनमेंट में, वीक सिनेरियो में भी अगर कंपनी डबल डिजिट में प्रॉफिटेबिलिटी को इंप्रूव करके दिखा रही है, I think that's, that's, that's more than what we should expect. अगर दोस्तों बात करें हम लोग मार्केट की एक्सपेक्टेशन के कंपैरिजन में, तो मार्केट का जो एक्सपेक्टेशन था, मार्केट का जो पोल था, प्रॉफिटेबिलिटी में मार्केट के एक्सपेक्टेशन को बीट किया है इन्फोसिस ने। रेवेन्यू में थोड़ा सा ड्रॉप है। अगर रेवेन्यू फ्रंट को छोड़ दें तो मार्जिन्स में भी इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ रहा है, what market expected. You know, profitability में भी इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ रहा है। Earning before interest and tax, overall हर एक फ्रंट पे कंपनी ने बेहतरीन रिजल्ट्स पोस्ट किए हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसा कि एक्सपेक्टेड था कि infosys buyback को लाएगी, बाय बैक भी लाई है 1850 रुपीज़ पर शेयर। लेकिन दोस्तों ये टेंडर रूट नहीं है, ओपन मार्केट के थ्रू वो परचेज करेंगे 9300 करोड़ के स्टॉक। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि लॉन्ग टर्म में दोस्तों अभी क्या है, अगर बाई चांस टेंडर रूट होता तो आप शेयर्स को टेंडर कर पाते, आपको 1850 रुपये में आपके शेयर्स कंपनी खरीद लेती। लेकिन अभी मार्केट से वो, अ, स्टॉक्स को पिक करेंगे और 9300 करोड़ का बाय बैक है, तो इससे जो इन्फोसिस के शेयर होल्डर्स हैं उनको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट मिलेगा। अगर कोई कंपनी अपने शेयर्स को खुद खरीदना चाह रही है, इसका मतलब क्या है, वो इक्विटी को डाइल्यूट नहीं करना चाहती, इक्विटी को स्प्रेड आउट नहीं करना चाहती, इक्विटी को रिटेन करना चाहती है। मतलब उसको अपने स्टॉक्स में, अपने बिजनेस पे, अपने बिजनेस फंडामेंटल्स पे, अपने फ्यूचर ग्रोथ पे कॉन्फिडेंस है। और जैसा कि आपको पहले भी मैंने बताया कि इन्फोसिस एक शानदार डिविडेंड देने वाली कंपनी है, 2% की शानदार डिविडेंड यील्ड भी स्टॉक ऑफर करता है। आज के दिन भी, अ, इन्फोसिस ने डिविडेंड डिक्लेयर किया है। अ, रिकॉर्ड डेट है, अ, ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर। तो ओवरऑल, अ, कंपनी के जो, अ, जो नंबर्स हैं, कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो तो शानदार है ही, और कंपनी का परफॉर्मेंस लॉन्ग टर्म में भी बेहतरीन रहा है। प्रमोटर होल्डिंग, अ, अगर हम लोग देखें तो प्रमोटर होल्डिंग इज 13% और कोई भी प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है, कोई भी डेट नहीं है। रिटर्न ऑन इक्विटी 28-29% का है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 37% का, free cash flow, massive free cash flow generate करने वाली कंपनी है, कैश रिच कंपनी है। सो ऐसे में दोस्तों मेरे हिसाब से you know, ये वो स्टॉक है जिसमें कि आपको डिप्स पे एक्यूमुलेशन बनता है, स्पेशली जब पिछले एक महीने में just one month, in one month company has shed out 8%। ये 8% की गिरावट पिछले एक महीने में कंपनी ने देख ली है। पिछले एक साल में स्टॉक करीब 17% डाउन है। मैं ये नहीं कहूँगा कि स्टॉक जब सारे के सारे आईटी स्टॉक 30-30% गिरे हुए हैं, वहाँ पर ये स्टॉक 20% से कम गिरा है, तो इसका मतलब क्या है कि ये स्टॉक फंडामेंटली बहुत सारे आईटी स्टॉक्स जिसमें कि आप इन्वेस्टेड हैं उनसे बेहतरीन है। अगर मार्केट में दोस्तों गिरावट 30% की हो रही है और अगर आपका पोर्टफोलियो 20% गिरा है या फिर उससे भी कम गिरा है, तो जितना वो कम गिर रहा है मार्केट के कंपैरिजन में उतना ज़्यादा आपका पोर्टफोलियो स्ट्रांग है, उसका फंडामेंटल स्ट्रांग है, तभी उसमें बिकवाली कम हो रही है, तभी उसके शेयर होल्डर उसके शेयर को रिटेन करके रख रहे हैं, बेचना नहीं चाहते हैं। पिछले 3 साल में स्टॉक ने दिए हैं 74% के रिटर्न्स। अगर एफडी में आपने पैसे लगाए होते, आई डोंट थिंक सो आपको 15% से ज़्यादा के रिटर्न मिलते। लेकिन this stock has given you 5 times more returns. Apart from that, apart from that company ने आपको डिविडेंड्स भी दिए हैं जो कि इसके ओवर एंड अबव हैं। चार्ट पर दोस्तों अगर हम लोग देखें तो इन्फोसिस दोस्तों अभी जस्ट कुछ महीनों पहले ट्रेड कर रहा था ऑलमोस्ट 2000 के आसपास, 1900, 1950 के आसपास स्टॉक ट्रेड करने वाला है। अभी आपको मिल रहा है 1420 के प्राइस पे। You know, जो लोग वैल्यू बायर्स हैं, मेरे हिसाब से स्टॉक में ज़्यादा गिरावट होगी नहीं। आई थिंक अगर 1400 एंड बिलो अगर ये स्टॉक किसी भी कीमत मिलता है 1350, 1380, अगर बाई चांस दोस्तों स्टॉक मिलता है, do not miss to accumulate this stock. In fact, uh, मैंने 1400 का पुट सेल कर रखा था और 1400 के पुट में मैंने प्रॉफिट बुक ऑलरेडी कर दिया है। लेकिन अगर बाई चांस इसमें कोई गिरावट होती है, मैं फिर से 1380, 1380, 1360 का पुट सेल करूंगा, वो भी एग्रेसिव। अगर वो इन द मनी हो जाता है तो I will take delivery of complete lots. Second stock है दोस्तों HCL Technology. HCL Technology के रिजल्ट्स आज नहीं कल आए थे और HCL Technology के रिजल्ट्स भी हर एक फ्रंट पे मार्केट की एक्सपेक्टेशन से बेहतरीन आए थे। अगर हम लोग प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें, मार्केट की एक्सपेक्टेशन से 2.32% बेहतर, रेवेन्यू 0.9%, 1% के आसपास रेवेन्यू में भी जंप था। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि ध्यान देने वाली है दोस्तों, इस समय जब मार्केट में, अ, यू नो जिस प्रकार की वॉलेटिलिटी चल रही है, जिस प्रकार के लॉस ऑफ बिजनेस चल रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, कंपनीज अपने, अ, यू नो एम्प्लॉयज़ को, अ, you know pink, pink, pink slips दे रही हैं, अ, यू नो अच्छा खासा ले ऑफ चल रहा है। ऐसे में दोस्तों बिजनेस स्लो डाउन जब चल रहे हैं, उसके बावजूद भी अगर कंपनी अपना रेवेन्यू बढ़ा करके आपको दे रही है, अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ा करके पोस्ट कर रही है, मार्जिन्स भी इंटैक्ट रख रही है दोस्तों, और क्या चाहिए। और HCL Technology दोस्तों मैं बीच बीच में बोलता भी रहता हूँ, तीन ही स्टॉक्स हैं लार्ज कैप के जिन पे कि आप बेट कर सकते हैं, HCL Technologies, TCS and Infosys.
और ऐसा नहीं है कि दोस्तों ये स्टॉक अभी से अच्छा हुआ है, हमेशा से। अगर आप इसके फंडामेंटल्स को देखें, तीन परसेंट से ऊपर की तो डिविडेंड यील्ड है। मोटा मोटा जितना एफडी देता है ऑलमोस्ट थोड़ा मोड़ा उससे कम ही बात कर रहे हैं दोस्तों, उतना तो ये स्टॉक डिविडेंड दे देता है आपको कि मतलब खाइए पीजिए एंजॉय करिए, ग्रोथ अलग से होगी। फिलहाल दोस्तों बात करें प्रमोटर होल्डिंग की, सिक्सटी परसेंट के आसपास की प्रमोटर होल्डिंग है, कोई प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है। Return on equity is twenty two percent, return on capital employed is twenty five percent, which is massive. Free cash flow generate, heavy free cash flow generate करने वाली कंपनी है, cash rich generate, cash rich company है जो कि रेगुलर डिविडेंड भी पे आउट करती है। पिछले एक महीने में स्टॉक में ज़्यादा खास मूवमेंट नहीं हुए है, लेकिन आज के दिन स्टॉक करीब तीन परसेंट के आसपास ऊपर था। अगर हम लोग बात करें पिछले एक साल के परफॉर्मेंस की, तो पिछले एक साल में आपको ट्वेंटी टू परसेंट के डिस्काउंट पे स्टॉक मिल रहा है। अगर हम लोग बात करें पिछले तीन साल के परफॉर्मेंस की, डिस्पाइट दिस करेक्शन, ये जो बीस बाईस का परसेंट का करेक्शन मैंने अपने हाई आपको दिखाया हाई से, उसको अगर हटा दें, उसको, उसको अगर हटा दें तो स्टॉक ने तो बेहतरीन रिटर्न दिए, लेकिन अभी भी स्टॉक आपको एट्टी टू परसेंट के रिटर्न्स देता हुआ दिखाई पड़ रहा है इन लास्ट थ्री इयर्स। तो आप समझ सकते हैं मार्केट सेक्टर सबसे बेहतर परफॉर्मेंस है। जहाँ सेंसेक्स ने, you know, broader markets ने फिफ्टी परसेंट के रिटर्न्स दिए तीन सालों में, which is also very good, let me tell you, पचास परसेंट रिटर्न खराब नहीं है, लेकिन उस स्टॉक ने आपको उससे ऑलमोस्ट डबल रिटर्न्स दिए हैं। आज के दिन स्टॉक काफ़ी पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा था, अच्छे वॉल्यूम में बाइंग भी चल रही थी। एक हज़ार रुपये के दोस्तों लेवल्स को तोड़ते ही स्टॉक सीधे सीधे ग्यारह सौ पचास की तरफ भागना शुरू करेगा। अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है नाइन एट्टी के आसपास, थोड़ा सा रेजिस्टेंस है इसका वन थाउजेंड नाइन एट्टी के आसपास, जैसे कि आप देख पा रहे हैं टॉकिंग अबाउट दिस लेवल. तो पहले भी इस लेवल पे आकर के एक दो तीन तीन तीन, तीन बार गिर चुका है स्टॉक, लेकिन अगर जैसे ही स्टॉक दोस्तों वन थाउजेंड के लेवल्स तोड़ेगा, जहाँ तक मुझे लगता है ग्यारह सौ पचास ग्यारह सौ साठ तक के लेवल्स छूने की कोशिश करेगा जल्दी ही। So I am very positive on this stock, in fact I am very positive on Infosys also. Third stock दोस्तों जिसपे कि मैं बहुत पॉजिटिव हूं, उस स्टॉक का नाम है माइंडट्री। दोस्तों इसके रिजल्ट्स भी आ जाएं, बहुत ही शानदार रिजल्ट्स हैं। जैसा कि आप एच सी एल टेक्नोलॉजीज में देख रहे थे, हर एक खाका ग्रीन, वैसा ही हर एक खाका ग्रीन है और अच्छा खासा ग्रीन है। प्रॉफिटेबिलिटी में 5.4% का जंप है, रेवेन्यू 2.3%। दोस्तों दुनिया में त्राहिमाम मचा हुआ और ये कंपनी आपके प्रॉफिटेबिलिटी को, and all thanks to C N B C T V eighteen दोस्तों, जिन, जिनके, अ, पोल को हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, we are comparing their poll, क्योंकि उन्होंने जो पोल कंडक्ट किया है जो कि मार्केट की एक ब्रॉड ब्रेथ को दर्शाता है, उसको हम लोग कंपेयर कर रहे हैं। अ, दोस्तों अगर हम लोग बात करें, अ, माइंडट्री की, तो माइंडट्री में जो मार्जिन्स हैं जो कि 18.2% एक्सपेक्टेड थे, उससे बेहतरीन मार्जिन्स कंपनी ने पोस्ट किए हैं। चाहे रेवेन्यू हो, चाहे यू नो प्रॉफिटेबिलिटी हो, चाहे वो एबिट हो, हर एक फ्रंट पे कंपनी ने बेहतरीन रिजल्ट्स पोस्ट किए हैं।
और दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि IT sector के जितने भी स्टॉक्स होते हैं कैश रिच होते हैं, उनके पास अच्छा खासा कैश ऑलरेडी बैलेंस शीट पे होता है, तो अपने इन्वेस्टर्स को वो due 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 course of time पे यू नो रेगुलरली पे करते रहते हैं। एक परसेंट के ऊपर, एक परसेंट के ऊपर की शानदार डिविडेंड यील्ड है, कोई भी प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है, सिक्सटी वन परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है, no promoter holding is pledged. Apart from that अगर बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, which is close to thirty three thirty four percent, return on capital employed is close to forty two percent, which is again massive. और फ्री कैश फ्लो जनरेट करने वाली कंपनी है, कोई डेट है ही नहीं कंपनी के ऊपर, which is which is almost negligible. इसके अलावा दोस्तों मैंने जैसा कि बताया कि एक परसेंट के ऊपर की डिविडेंड यील्ड के स्टॉक को मैं बेहतरीन समझता हूं और IT sector के सभी के सभी स्टॉक जनरली आपको बेहतर डिविडेंड यील्ड देते हैं, because asset light business model होता है, काफ़ी सारा कैश होता है बैलेंस शीट पे, कहाँ पे उसको यूज़ करें, अगर यूज़ नहीं करेंगे तो निगेटिव होता है, कैश को अपने पास होल्ड करना सही नहीं है। इससे अच्छा क्या है, कैश को शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, एटलीस्ट जिन्होंने आपके शेयर को होल्ड करके रखा है they will be rewarded. And the best news is दोस्तों, ये स्टॉक पिछले एक महीने में जितनी भी गिरावट दिखा रहा था उसको रिकवर करता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जबकि सेक्टर पाँच छः परसेंट डाउन है, including broad including you know benchmark indices. पिछले एक साल में स्टॉक ने 24% के डिस्काउंट पे आपको ये स्टॉक अवेलेबल है। पाँच हज़ार रुपये का स्टॉक आपको मिल रहा है तीन हज़ार रुपये के आसपास। अगर पिछले तीन साल के बारे में बात कर रहे हो, ये जो गिरावट है इसको इंक्लूड कर लें तो भी आपके एक लाख को बनाया है चार लाख अट्ठावन हज़ार रुपये, four lakh fifty eight thousand. जब ये गिरावट हो चुकी है पच्चीस परसेंट की टॉप से, अगर इसको जोड़ लेंगे तो फिर तो आप समझ लीजिए कितने भयंकर रिटर्न्स स्टॉक ने दिए हैं। माइंडट्री अभी स्टॉक दोस्तों अच्छे रीजनेबल वैल्यूएशन में मिल रहा है, लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कि सर क्या ये स्टॉक यहाँ से लेते ही भागने लगेगा, माय आंसर इज़ नो. अगर आप ऐसा चाहते हैं कि आपके लेते ही स्टॉक रॉकेट हो जाए तो फिर मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक में फोर थाउजेंड के ऊपर बाय करना चाहिए और एटलीस्ट थर्टी सिक्स हंड्रेड के ऊपर बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। अगर अभी आप बाय कर रहे हैं तो आप एक वैल्यू बायर हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए आप किसी स्टॉक को होल्ड करना चाहते हैं, और अगर आप वैल्यू बायर हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, तो फिर आ, हमारे प्राइवेट ग्रुप को ज्वाइन करना पसंद कर सकते हैं। Link is in description, sign up करें and be part of our family, absolutely free of cost. There is no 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 additional charges to you. Just sign up and just let us know that you have signed up. And that's all from my side friends. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, कुछ क्लैरिटी आई होगी कब आपको कौन से Investment करने हैं, अगर आप मोमेंटम बायर हैं तो कब आपको एंट्री करनी है। That's all from my side, bye bye for now.